भगवान स्रीकृष्ण के माथे पर सजाया जाने वाला मोरपंग जितना खुबसूरत दिखता है उससे कहीं ज्यादा प्रभाव साली है क्योंकि इनके बिना तो भगवान स्रीकृष्ण जी का स्रिंगार ही अधूरा है उनका पूजनी अधूरा है घर में मोरपंग रखने से बुरी सक्तियों का नास होता है तो मोरपंग से जुड़े कुछ अचूक तोटके और चार जगह घर में मोरपंग जरूर रखना चाहिए अगर आप चार जगहों में से कोई एक जगह भी रख लेते हैं तो आपका घर का वास्तु भी समाप्त होता है और गरहों के जो बुर अब कभी कभी क्या होता है घर में आकस्मीक थरक्जी रुख जाती है आकस्मिक रूप से बाधाएं आ जाती है जो भी आपके घर में आप कमाते हैं वो बस खर्च होते चले जाते हैं तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें अपने घर के मुख्य दरवाजे के अंदर ठीक उपर बीचों बीच दरवाजे के उपर लेकिन घर के अंदर से गनेज जी की तस्वीर लगाएं अब यह गनेज जी के चोटा बड़ा आपके उपर है लेकिन तस्वीर की पीठ हमेशा घर से बाहर होनी चाहिए क्योंकि गनेज जी की पीठ में दरिता का निवास है और इसके बाद गनेज जी के माथे पर तीन मोर पंक लगा दें पूरे घर का में जो बहुत जादा राहू तकलीब दे रहे हैं आकस्मिक रूप से दुरगटनाय समस्याय धनानी होते जा रहे हैं तो यकिनन यह राहू का ही काम है अगर आपका कुंडली में राहू का दोस हो तो मोर पंक हमेशा अपने पर्स में अपने पौकेट में बटूए में रख आता पिता नहीं है डंग से तो आप क्या करेंगे अगर आपको लगे कि आपके घर पड़िवार को अकसर नजर लग जाता है तब आप अपने घर के मुखे दरवाजे के पास ऐसी जगह मोर पंक लगा दे कि जैसे ही लोग आपके घर में आते हैं सबसे पहले नजर मोर पंक तो अगर ऐसा है कि बच्चे का पढ़ावा पढ़ाई में मन नहीं लगता पढ़ावा उसे याद नहीं रहता तो उनके बुक्स में कॉपी में आप मोर पंक रख दें देखिएगा धीरे धीरे उनकी समरन सक्ति बढ़ेगी एकागर होने की सक्ति बढ़ेगी और फिर बात करेंगे लेकिन आपके लिए कभी अच्छा सोचेंगे भी नहीं अब ऐसे दुस्मनों से मुक्ति पाने के लिए एक चोटा सा परियोग यह मोर पंक का उपरियोग आपके दुस्मन की बद्धी बदल देगा हनमान जी के मंदिर में जाएं किसी भी दिन हनमान जी के मस् अपने घर के पुजा स्थान पे रख दें या मंदिर में ही रख दें अकले दिन सुबह अर्ली मॉर्निंग सुबह सुबह उठीए और उसे लेकर बहतेवे जल में प्रवाहित कर दें पीछे मुड़कर मत देखिएगा सत्रू सांथ हो जाएगा कई बार बहुत कोशिस के ब बगवान स्री किष्ण राधा जी के मंदिर में जाकर एक मौर पंक उनके माथे पर सजाकर छोड़ दें चालिस दिनों तक वहीं पर रहने दें और चालिसवे दिन आप वो मौर पंक लाकर अपने बेडरूम में रख लें प्रेम बढ़ेगा खुसियां बढ़ेगी जो पती अगर आपके छोटे बच्छे बार बार नजर लगते हैं तो उनके तक्ये के कभळ में मोर पंक डाल दें उनके बेडर के बच्चों को नजर नहीं मौर पंक लगेगी चुकि मोर पंख लक्षमी, सौभाग, खुसाली, धन धाने और संपन्नता के लिए पुजनी है और मोर के पंखों का प्रयोग मा लक्षमी की इनी विसेस्ताओं को हासिल करने के लिए किया जाता है तो मोर पंख को अगर आप बांसूरी के साथ घर में रखें भगवान सरी कृषने के पास तो तस्वीर जो आप रख देते हैं उनके तस्वीर के पास तो रिस्तों में प्रेम बढ़ता है सुख बढ़ता है, सौभागे बढ़ता है, खुसाली आती है मोर पंख जितना खुबसूरत दिखता है न उतने ही काम का है अगर गरहों का असूब प्रभाव ज़्यादा परेसान करे तब आप प्रियोग मोर पंख का जरूर कीजिएगा वैसे तो हर धर्म में मोर पंख का इस्तेमाल करने का विधान है और मोर पंख का टोट का दुसमनों को जो वो आपके उपर परेसानी डाले हुए है या आपके जीवन में परेसानियां क्रियेट करते हैं तो वो खुद ही अपने जाल में फस जाएंगे अगर हमेशा ही बिजनस में नुकसान हो बेबजा का पैसा खर्चा हो परेसानी बढ़ जाए तो आप अपने घर और दुकान में पूरब दिसा में मोर पंख एक लगा कर रख दे आप चाहें तो फ्रेम करा कर भी रख सकते हैं नकात्मक तक खत्म होगी लक्षमी आती है क्योंकि मोर पंख जहां रहता है वहां सिर्फ सकात्मक उड़ जाए आती है और अगर लाग कोशिस करने के बाद भी बार बार काम मटकते हो मनोवांचित फल नहीं प्राप्त हो रहे हो तो मोर पंख का प्रियोग जरूर कीजिए और अपने घर में लाके रखिए तो पहला मोर पंख आपको लाके रखना है अपने गनेज जी के तस्वीर के ठीक ऊपर कहां रखना है घर के मुखे दरवाजे के अंदर की तरप से गनेज जी लगाने है उन्हीं के माते पर मोरपंग सजाना है दूसरा आपको ऐसे जगर लगाना है कि आते जाते लोगों का नजर पहले मोरपंग पर पड़े बाकि अन्य चीजियों पर तीसरा आपको मोरपंग अपने भगवान जो आपने पुजा स्थान पर भगवान की तस्वीर रखी है वहां पर मासूरी और मोरपंग भगवान स्रीकृष्ण को भेंट करके वहीं पर रखें और चौथा आप अपने बेडरूम में रखें तक यह की नीचे रखने से बच्चों के लिए बढ़िया होता है अगर आप चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द करोर पती बन जाए कहने का ता में कहा जाता है कि जहां पर आप पूरे परिवार के लोग एक साथ इकठा होकर बैठते हैं वहां पर मोरपंग रख दें आप चाहें तो अपने टेलिवीजन के पीछे से सजा सकते हैं हमेशा ही नजर पड़ेगा धीरे देखिएगा धना आते रहता है क्योंकि मोरपंग का अगर आप के घर में जैसे की देखिए बहुत सारी देवी देपताओं को मोरपंग सजा जाता है जैसे सिप जी के माथे पर गनेज जी के माथे पर आप अपने पूजास्थान पर सभी देवी देपताओं के माथे पर मोरपंग सजा ये अगर हनमान जी है उनके माथे पर होता है उसको कट करके लड़ों के अंदर डाल के और उसको खिलाया जाता है जिस महिला को संतान प्राप्त करना है सिग्र ही संतान प्राप्ती का वर्दान मिलता है ऐसा हमारा तंत्रसास्त कहता है हम आपसे बिदा लेते हैं हरहर महादेव धनिवा जानकारी अच्छी लगे त कर दो